नवश्कार मैं हूँ सुख्रती रोय चैटर जी और बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है कुछ लोग अपने स्वास्त को ध्यान में रखते हुए नमक का सेवन बेहद कम करते हैं ज्यादा नमक खाने से शरीर में सूजन पैदा होती है और ब्लड प्रेशर भी हाई हो जाता है लेकिन आपकी त्वचा के लिए नमक चमतकार कर सकता है समुद्र के खारे पानी का स्वाद किसी को भी अच्छा नहीं लगता मगर उसमें स्नान करने से कई तरह की स्किन प्रॉब्लम्स दूर होती है वैसे नमक मिले पानी में धेरो खूबियां भी पाई जाती है नमक हमारी त्वचा और बालों के लिए भी काफी अच्छा माना जाता है क्योंकि इसमें कई तरह की मिनरल्स जैसे कैल्शियम, सिलिकॉन, सोडियम जैसे तत्व शामल होते हैं अगर आप घर पर ही नमक के पानी का इस्तमाल अपनी स्किन और बालों के लिए करना चाहती है तो जान ले कि ये कैसे काम करता है अगर आपको पिंपल्स की परिशानी है और आप सारे उपचार करके अब ठक चुकी है तो नमक आपकी मदन कर सकता है आपको बस एक कटोरी पानी में एक चम्मत समुद्री नमक मिलाना है इस पानी में रूई भीगो कर उस जगह पर लगाएं जहां आपको पिंपल्स की प्रॉब्लम है पर इसे सूखने दे और बाद में चेहरे को धो लें ऐसा आपको रोजाना करना है आप पाएंगी कि दो-तिन दिन में आपको मुहासू से छुटकारा मिल जाएगा नमक एक शांदार एक्सपॉलियेटर के रूप में भी काम करता है ये स्किन पोर्स की गहरी सफाई करता है साथी आपकी त्वचा को मौश्चोराइज भी करता है अगर आपकी स्किन समवेदन शील है तो चेहरे के बजाए आपके शरीर के लिए खारे पानी का इस्तमाल किया जाना चाहिए नमक के पानी से आप अपने हाथ और पैरों को स्क्रब करके उन्हें सुन्दर बना सकते है नमक का पानी स्कैल्प के अंदर रख्त परी संचरण को उतेजित करता है और रूसी को दूर करने में मदद करता है वही कई लोगों की स्कैल्प बहुत ओयली होती है जिससे उनके बाल शैंपू करने के दूसरे दन बाद ही चिपचिपे हो जाते हैं ऐसे में आप नहाते वक्त अपने बालों को नमक मिले पानी से दोए इससे आपके बाल का मॉयली होंगे और उनमें चमक भी बढ़ेगी उमीद करते हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले